नमस्कार दोस्तों वेलकम टू हिट टीवी कम उम्र में ही नजर आने लगी है बुडी तो ट्राइक करे घर में बने ये फेस पैक जिस तरह की लाइफस्टाइल और डाइट आज कल हम फालू कर रहे हैं उससे सिफ डियाबिटीस मुटापे और कोलिश्राल की समस्या ही देखन हो नहीं मिल रही बलकि तवच्छा भी समय से पहली बुड़ी नजर आने लगी है अगर आप भी तीस की उम्र में नजर आने लगी है पचास की तो घर में तयार होने वाले इन पेस पैक से दूर कर सकती है ये समस्या जिस तरह के बातावरन में हम रह रहे हैं जिस तरह का ख पर भी नजर आ रहा है इन चीजों को चलते तीस के उम्र में ही तवच्छा पचास की नजर आने लगी है अगर आपके साथ ही है ऐसा तो इन फेस पैक को बनाए अपने ब्यूटी रुटीन का हिस्सा शहद का फेस पैक शहद स्किन को कई तरीखों से फाइदा पहुंच जा आना सिर्फ वच्छा की नमी को बरकरार रखा जाता है बलकि उसकी चमक को भी बढ़ाया जा सकता है यहां तक कि शहद दाग दब्बे दूर करने में भी असरदार है लेकिन क्या आप जानते ही कि शहद से आप बढ़ती उम्र के असर को भी थाम सकती है बस इसके लिए दाल और सकिन दोनों के लिए फाइदे मन होता है इसे सकिन केर रोटीन में शामिल कर आप हेल्दी कोमल और चमकदा तवच्छा पास सकती है साथ ही चेहरे पर नजर आनी वाले बढ़ती उम्र के लक्षनों को भी कम कर सकती है इसके लिए पपीते में शहद मिला कर पैक तयार करे चेहरे पर लगाए और हलका सूपने बाद पानी से धोले बादम और दूद का फेस पैक बादम में तवच्छा को हाइडरेड रखने के गुन होते है मतलब इसे सकिन केर में शामिल कर आप तवच्छा की नमी को बरकरार रख सकते हैं कम उम्र में ही अगर आपका चेहरे पर बुड़ा पर नजर आने लगा है तो इसकी एक बड़ी वजा नमी की कमी होती है इसे बड़ाने और बरकरार रखने के लिए बादम को पीस कर इसका पौडर पना ले और उसे चेहरे पर एप्लाई करे सूपने के बाद नौर्मल पानी से धोले धन्यवाद